दोस्तों, IPL का तेईसवां मैच बहुत ही रोमांचक होने जा रहा है, जो कि आपस में दोनों टीमें लड़ेंगी। दोस्तों, IPL का तेईसवां मैच है, आपको देखना बहुत जरूरी है क्योंकि बहुत ही रोमांचक होने वाला है। आप लोग जानेंगे पिच रिपोर्ट क्या है। यदि आप लोग मैच लगा रहे हैं तो ये सब आपको जानना बेहद जरूरी है। कौन कौन से प्लेयर इसमें रन बना सकते हैं, बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच है, ये सब जानना बहुत जरूरी है। तो चलते सीधा वीडियो को शुरू करते हैं। आप देखेंगे हैदराबाद और पंजाब के बीच काफ़ी रोमांचक मैच देखने को मिलेगी। तो इससे पहले जो भी अपडेट आई है तो मैं आपको बता देना चाहता हूं, आप लोग मेरे चैनल पर प्लीज सब्सक्राइब कर लेना और सीधा चलते वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, बल्लेबाज या गेंदबाज में से किसके लिए जिन्नत साबित होगा मुल्लांपुर, जाने पिच रिपोर्ट। उसके बाद देखिए, मुल्लांपुर के यादविंद्र सिंह इंटरनेशनल स्टेडियम में IPL इतिहास का दूसरा मैच किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच 9 अप्रैल को होने वाला है। उसके बाद देखिए, मुल्लांपुर IPL 2024 का तेईसवां मैच पंजाब किंग्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच मुल्लांपुर के Maharaja Yadavindra Singh international cricket stadium में 9 अप्रैल को खेला जाएगा। दोनों ही टीम इस वक्त गजब फॉर्म में चल रही हैं। हैदराबाद और पंजाब दोनों ही अपना पिछला मैच जीतकर आ रही है। वहीं जो भी टीम यह मैच जीतेगा वह टॉप 4 में अपनी जगह बना सकती है। ऐसे में शिखर धवन और पेट कमिंस की टीम यह मैच अपने नाम करने में पूरी जान लगा देंगी। लो दोनों के बीच एक रोमांचक मुकाबला होने की पूरी उम्मीद है। आइए जानते हैं कि पंजाब और हैदराबाद के बीच होने वाले इस मुकाबले में पिच का मिजाज कैसा रहने वाला है। पंजाब और हैदराबाद के मैच की पिच रिपोर्ट मुल्लांपुर के Maharaja Yadavindra Singh international cricket stadium की पिच गेंदबाजों और बल्लेबाजों दोनों के लिए ही मददगार रहती है। हालांकि बल्लेबाजों को थोड़ी अधिक मदद मिलती है इस पिच पर, गेंद बैट पर अच्छी तरह से आती है। तेज गेंदबाजों को स्पिनर से ज़्यादा मदद इस पिच से मिलती है। हालांकि स्पिनर्स भी इस ड्राई पिच पर काफ़ी इकनॉमिकल साबित होते हैं। कुल मिलाकर यह क्रिकेट खेलने के लिए एक बेहतरीन पिच है। फिलहाल दोस्तों आप लोग जान ही चुके होंगे, ये जो पिच है बैटिंग पिच है, इसमें अच्छी खासी रन बन सकती है, इसमें बताया जा रहा है। और जो विकेट मिलेगी ज़्यादा तो फर्स्ट बॉलर को मिलेगी, स्पिनर को बहुत कम उम्मीद है। तो आपको इसी के हिसाब से जो है आपको मैच को लगाना है। उसके बाद उससे देखिए, मुल्लांपुर में हाल ही में IPL का डेब्यू मैच किंग्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेला गया था। इस मैच में दिल्ली ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 174 रन बोर्ड पर लगाए थे। वहीं पंजाब ने 175 रन का टारगेट चेंज भी कर लिया है। अब पंजाब और हैदराबाद के बीच मैच में भी इसी तरह की बैटिंग पिच की उम्मीद की जा रही है। इसके बाद उसे देखिए, मैच के लिए दोनों टीम इस प्रकार हैं।
तो यहाँ देखिए पंजाब के जितने भी टीम हैं, जितने भी प्लेयर्स हैं, यहाँ नाम मेंशन किया गया है, दिया हुआ है। यदि आप लोग पढ़ना चाहेंगे तो पढ़ सकते हैं। उसके बाद देखिए सनराइजर्स हैदराबाद की टीम है, तो यहाँ नाम दिया हुआ है, तो आप लोग पढ़ सकते हैं। फिलहाल दोस्तों सबसे मेन पॉइंट ये होता है पिच रिपोर्ट। यदि आपको अच्छे से पिच रिपोर्ट पता है तो आप आसानी से जो है मैच को चेस कर सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से बस इतना ही। जय हिंद।